हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel medicine talk में। क्या आपकी स्किन में बहुत ही ज़्यादा कील मुहासे आने लगती है, फेस में pimples आने लगती है या स्किन से जुड़ी हुई कई सारी समस्याएं आपको होती है? तो आज हम आपको बताने वाले हैं एक बहुत ही ज़्यादा पुरानी और विश्वसनीय दवा safi syrup के बारे में। यह एक Unani मेडिसिन है। इसमें एक या दो प्रकार की नहीं, लगभग अलग-अलग 28 प्रकार की मेडिसिनल इंग्रेडिएंट प्रेजेंट रहती है, जिसमें से प्रमुख है नीम, चिरैता, सेना और तुलसी। तो इसके क्या यूज़ होते हैं, इसके यह कैसे कार्य करती है, इसको कैसे लेना होता है, इसकी डोज और भी कुछ जानने के लिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए वीडियो को जल्द से जल्द शुरू कर लेते हैं। जैसे कि हमने बताया, नीम, चिरैता, सेना और तुलसी इसमें मुख्य मेडिसिनल इंग्रेडिएंट के रूप में प्रेजेंट रहती है। तो जिसमें जो नीम रहती है वो blood purifier का कार्य करती है, जिससे कि स्किन से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। जो चिरैता होती है वो स्किन टॉक्सिसिटी, स्किन के टॉक्सिन को दूर करने का कार्य करती है। साथ ही जो सेना है वो हमारे कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को बढ़िया करने का कार्य करती है। साथ ही साथ जो तुलसी होती है वो ब्लड सर्कुलेशन को बढ़िया बनाती है और स्किन में ग्लो लाने का कार्य करती है। इसकी अगर पैकेजिंग की बात की जाए तो यह दो अलग-अलग प्रकार के पैकेजिंग के साथ आपको मार्केट में देखने को मिल जाती है। प्रथमतः तो 200 एम एल की एक पैकेजिंग आती है, साथ ही साथ ये 500 एम एल के पैकेजिंग के साथ भी आपको देखने को मिल जाती है। और प्राइस की बात की जाए तो इसको 200 एम एल की जो पैकेजिंग आती है वो लगभग आपको 100 रुपया के आसपास मिल जाती है और 500 एम एल की जो पैकेजिंग आती है वो 200 या 250 के आसपास सस्ती थोड़ा मिल जाती है। अब इसके यूज़ को पूरी अच्छी तरह से जान लेते हैं। जैसे कि हमने पहले ही आपको बताया, यह एक blood purifier है, यानी खून को साफ करने का कार्य करती है। तो सबसे पहला जो इसका यूज़ होता है वो कील मुहासे को ठीक करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। तो यदि कोई व्यक्ति है, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, उनके फेस में बहुत ही ज़्यादा कील मुहासे आ रहे हैं, pimples हो रही है या नहीं ठीक हो रही है, या फिर pimples ठीक होने के बाद दोबारा से वापस आ जा रही है, तो उस कंडीशन में उन्हें यह सिरप काफ़ी ज़्यादा फायदे करेगी। उनके ब्लड को ये प्यूरीफाई करके जड़ से आपका pimples और कील मुहासे को ठीक करने का कार्य करेगी। साथ ही साथ यदि कील मुहासे को चले जाने के बाद उनमें स्कार बन जाती है, दाग धब्बे बन जाते हैं, तो उसको ठीक करने के लिए भी यह सिरप काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति की स्किन में ग्लो नहीं है तो उस स्किन को ग्लो लाने के लिए भी इस सिरप का उपयोग काफ़ी ज़्यादा मात्रा में किया जाता है। इसके अलावा इसमें सेना प्रमुख रूप से प्रेजेंट रहती है, जिससे कि यदि किसी व्यक्ति को कॉन्स्टिपेशन की समस्या है तो उन्हें कॉन्स्टिपेशन से भी राहत मिल जाती है। साथ ही साथ यह व्यक्ति के डाइजेस्टिव सिस्टम यानी पाचन तंत्र को भी सही करेगा कार्य करती है, जिससे कि व्यक्ति अच्छे से खाना खा पाते हैं और उनके खाने जो पोषक तत्व होते हैं, न्यूट्रिशन होते हैं, वो बॉडी में अच्छी तरह से लग पाते हैं और स्किन में ग्लो आती है।
साथ ही साथ यदि व्यक्ति को यदि बहुत ही ज़्यादा स्किन में रेसेस, खुजली या फिर प्रॉब्लम होते रहती है तो उस कंडीशन में भी उन्हें यह सिरप दी जाती है और काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहती है। तो इस प्रकार से इसके यूज़ को पूरी अच्छी तरह से हमने जान लिया है। तो स्किन से जुड़ी हुई किसी प्रकार की समस्या को दूर करने के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। अब इसके डोज के बारे में अच्छे से जान लेते हैं, यानी किसी व्यक्ति को यह मेडिसिन कैसे और कितनी मात्रा में लेनी होती है। तो यदि कोई एडल्ट व्यक्ति है, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, तो उन्हें यह मेडिसिन सुबह खाली पेट 10 एम एल लेनी होती है, या फिर यह खाली पेट लेना नहीं चाहते हैं तो दोपहर को या शाम को भी खाने से पहले आधा घंटा पहले इसे 10 एम एल ले सकते हैं और इसे हल्का गुनगुना पानी में ही मिलाकर लेना होता है। साथ ही साथ यदि व्यक्ति को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो उस कंडीशन में इन्हें सुबह तथा शाम दोनों टाइम 10 एम एल करके लेने की सलाह दी जा सकती है। और यदि कोई बच्चा है जिसका उम्र लगभग 14 साल से ज़्यादा हो, उन्हें यह मेडिसिन लेनी होती है और उन्हें यह 5 एम एल खाली पेट सुबह में लेने की सलाह दी जाती है। अंत में इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में जान लेते हैं। तो सामान्यतः यह एक हर्बल मेडिसिन है जिस वजह से इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलती है, लेकिन इसमें कई सारे इंग्रेडिएंट प्रेजेंट रहती है जिस वजह से किसी व्यक्ति को यदि कोई साइड इफेक्ट देखने को मिलती है तो व्यक्ति को नोजिया वोमिटिंग हो सकती है, पेट में गैस बन सकती है, पेट में मरोड़ आ सकती है या दर्द महसूस हो सकती है। तो इस प्रकार की यदि कोई ज़्यादा समस्या हो रही है तो फिर इस दवा को आप लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से मिले ताकि आपको बेहतर फ़ायदा मिल सके। तो यह हमने आपको इस सिरप के बारे में पूरी डिटेल जानकारी दे दिया हूँ। वीडियो कैसे लगी वीडियो को लाइक करके जरूर बताइए और इसी तरह के मेडिसिन से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Medicine Talk को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।